हेलो एवरीवन, ये है gavraani chicken. देखिए, देखने में ही कितना यम्मी और स्पाइसी लग रहा है ना, आपके भी मुंह में आ गया ना पानी। चलिए फटाफट देखते हैं इसकी क्या रेसिपी है। नमस्ते, मैं Kalpana, welcome to my channel kaise banau khana। सबसे पहले ये रेसिपी बनाने के लिए हमें desi chicken चाहिए। ये एक किलो desi chicken है। desi chicken नॉर्मल चिकन से थोड़ा सा अलग होता है, हड्डी पीसेस ज़्यादा रहती है, इसीलिए इसको बड़े-बड़े टुकड़ों में कटवा दिए हैं। इसको आप फिर अच्छे से चार पांच बार हम पानी में धो लिया है। धोने के बाद जो है अपना मैग्नेट की बारी, तो एक चम्मच नमक, एक चम्मच हल्दी और ढाई स्पून जो है मिर्च का पाउडर डाला। ये थोड़ी तीखी है, आप अपने मिर्च पाउडर के अनुसार इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि चिकन या नॉनवेज की रेसिपी में थोड़ा सा तीखापन रहे मुंह में डालते सही तभी मज़ा आता है। तो उसके अनुसार आप कम या ज़्यादा मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। आप नमक, हल्दी, मिर्ची के साथ अच्छे से उसको मिला देते हैं ताकि जो नमक, हल्दी, मिर्ची अच्छे से चिकन के पीसेस में लग जाए। अच्छे से मिलाने के बाद इसको ढक्कन से हम ढक देंगे मैग्नेट होने के लिए, कि जब तक हम ग्रेवी तैयार करेंगे तब तक हमारा ये मैग्नेट हो जाएगा। तो सबसे पहले ग्रेवी के लिए इसमें तीन मीडियम साइज़ के जो प्याज होते हैं उसको काट दिया है। ये छोटा अदरक का टुकड़ा है, उसके भी छिलके निकाल के का धो के काट के रखा है। और ये लहसुन, एक पूरा लहसुन है का उसको छिलके निकाल के रख दिए हैं। और इसमें और कोई गरम मसाले की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ये प्याज की रेसिपी प्याज में ही ज़्यादा बन जाती है ग्रेवी, तो अलग से बहुत ज़्यादा गरम मसाले की ज़रूरत नहीं होती है। अब इनको मिक्सी जार में निकाल के अपन ग्राइंड करके रख देते हैं। बस मसाला इतना ही लगेगा हमको। अब सब्ज़ी बनाने के लिए कुकर, आप सोच रहे होंगे कि चिकन बना रहे हैं और कुकर में क्यों, तो वो desi chicken पकने में टाइम लगता है, इसीलिए अगर कुकर में बनाए तो थोड़ी जल्दी बन जाती है। अब कुकर में थोड़ा सा तेल डाल देते हैं। इसमें भी तेल जो है अपन वेज सब्ज़ी जितना बनाते हैं उतने तेल में वो बन जाता है, बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं होती है। अब इसके लिए हम जो है अब चार बड़े साइज़ के प्याज काट दिए हैं और छः सात मिर्ची छोटे-छोटे टुकड़ों में और तेज़ पत्ता है। तो पहले तेल गरम होने देते हैं, हल्का सा जब गरम हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा वो तेज़ पत्ता जो है दो छोटा वाले छोटे-छोटे दो तीन भाग में तोड़ दिया है तेज़ पत्ता को, उसको डाल देते हैं और उसको तेल में अच्छे से फ्राई होने देते हैं। जब वो अच्छा सा फ्राई हल्का सा लाल कलर आ जाए तो बाकी हम मिर्ची और प्याज डालेंगे। तो हल्का सा ऐसे हिलाते हिलाते उसको फ्राई कर देते हैं एक आधे मिनट के लिए, तब तक कि वो लाल हो जाएगा। अब जो है हरी मिर्ची जो है, ये तीखी हरी मिर्ची है, बहुत तीखी होती है, उसको डाल दिया है।
उसको भी थोड़ा सा तेल में अच्छे से हिला देते हैं और जो प्याज है उसको भी हम पूरी प्याज को डाल देते हैं। इसमें थोड़ी प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा रहती है क्योंकि ग्रेवी जो है अच्छी थिक होती है। अगर कोई आपको ग्रेवी थिक करनी है तो प्याज और धनिया का पाउडर अगर ज़्यादा डालेंगे ना तो ग्रेवी बहुत थिक हो जाती है। तो पहले इसको अच्छे से फ्राई करेंगे, लेकिन इसमें ध्यान देने की बात है कि प्याज जो है अच्छे से लाल कलर होना चाहिए। अगर उसको अच्छे से लाल नहीं करेंगे ना तो अपनी ग्रेवी मीठी मीठी सी लगने लगेगी, फिर वो मज़ा नहीं आएगा। देखिए मीडियम आँच में जो है पाँच मिनट फ्राई किया है, हल्का सा ब्राउन कलर हुआ है, लेकिन उतना भी नहीं है, फिर भी सफ़ेद सफ़ेद दिख रहा है ना आपको भी। तो अभी और अपन पाँच फ्राई, पाँच मिनट और फ्राई कर देते हैं। देखिए और पाँच मिनट के बाद ये अच्छा सा लाल कलर हो गया, ब्राउन में कन्वर्ट हो गया ब्राउन में। तो उस समय हम जो चिकन मैग्नेट किए थे ना तो उसको डाल देते हैं। देखिए नमक डालने की वजह से इसमें ही जो है पानी छोड़ने लगा है। तो नॉनवेज की खासियत ही वही है कि भाई वो बहुत पानी छोड़ता है, आधा तो वो पानी में ही कुक हो जाता है, अलग से हमें कुछ डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो देखिए इसमें जो पानी है उसके साथ पूरा डाल देते हैं और चिकन को जो है अच्छे से प्याज के साथ चारों तरफ से अच्छे से मिला देते हैं। इसको मीडियम आंच में, धीमी धीमी आंच में हम पकाएंगे। बहुत हाई फ्लेम में जल्दी जल्दी पकाने से क्या है, मसाला भी कुक नहीं होता है और पानी जो है सूख जाता है। इसलिए मीडियम आंच में ना हम धीरे धीरे उसको पकाएंगे अभी। तो अच्छे से मिला देते हैं और उसमें ढक्कन लगा देते हैं। ढक्कन मतलब कि पकने के लिए, ये कुकर का पूरा ढक्कन नहीं लगा, बस सिर्फ ऊपर से रखा है। देखिए पाँच मिनट के बाद जो है ये पानी छोड़ा है, तो उसी में पानी में पक रहा है, इसमें अभी और कुछ नहीं डाले हैं। देखिए नीचे में अब पानी कुछ नहीं बचा है। तो उस में इस कंडीशन में अपन जो प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट बनाए थे उसको भी हम डाल देते हैं। तो अच्छे से पूरा जो पेस्ट लगा है उसको अच्छे से निकाल के उसमें डाल देते हैं और जो ढक्कन में भी थोड़ा सा लगा है उसको भी हम इसमें डाल देते हैं। और फिर इसमें जो है मिक्सी जार में जो है इसमें थोड़ा सा पानी मिला के उसमें डाल देते हैं ताकि जो बचा है मसाला वो भी निकल जाए। अब ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर काटे हैं तो उसको भी हम डाल देते हैं। अब जो है इसको अब हम मिलाएंगे नहीं, इसको ऐसे ही छोड़ेंगे ताकि जो पानी आएगा ना तो वो धीरे धीरे जो टमाटर का पानी और प्याज का पानी नीचे उतरता है तो उसको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब जो है सब ये मीडियम आंच में ही कर रहे हैं, तो मीडियम आंच में ही रखे हैं ताकि जल्दी जल्दी पानी सूख ना जाए। ये देखिए पाँच मिनट के बाद कितना पानी छोड़ा, ऐसा लग रहा है कि पानी डाले हैं। तो ये सिर्फ टमाटर और मसाले का प्याज है। अब ये जो है उसको अच्छी तरह से मिला देते हैं ताकि जो मसाले हैं वो प्याज चिकन में अच्छी तरह से ए, मिल जाए और धीरे धीरे उस मसाले के साथ चिकन पकने लगे। तो हम अच्छे से टमाटर और प्याज लहसुन अदरक के पेस्ट को अच्छे से चिकन में ऊपर नीचे मिला देते हैं। अब ये जो है मिलाने के बाद जो फिर से जो है पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं।
ताकि वो पानी में मसाले के साथ अच्छे से फ्राई हो। देखिए पाँच मिनट मीडियम में रखने के बाद मसाला ऐसे है, ऐसे लग नहीं रहा है, पूरा प्या, प्याज और टमाटर अच्छे से उसमें घुल गया है और पानी भी थोड़ा कम हो गया है। तो इस कंडीशन में मसाले की बारी तो ये लस प्या, धनिया और जीरे का पाउडर और गरम मसाला है, ये सब मिला के रखे हैं। तो अगर आपके पास अलग अलग है तो दो स्पून धनिया जीरे का पाउडर और दो स्पून गरम मसाला ये डाल दीजिए। ये कच्चा धनिया है, धनिया पत्ती है तो इसको भी ये पकाते समय डालिएगा। कोई कोई क्या गार्निश करने के लिए लास्ट में डालते हैं, लेकिन जब पकते समय धनिया पत्ती डालते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और जो टेस्ट है ना बहुत अलग आता है और मज़ा आ जाता है। आप भी कभी ऐसे ट्राई करके देखिएगा, कोई भी सब्ज़ी में बीच में धनिया पत्ती डालिएगा। देखिए अब मसाला इन सबको अच्छे से मिला देते हैं और थोड़ी देर के लिए और छोड़ देते हैं ताकि अच्छे से मसाले के जो है कुक हो जाए उसके साथ। और थोड़ा सा मीडियम आंच में छोड़ दिए। देखिए पाँच मिनट के बाद एकदम अच्छे से कुक हो गया, ऐसा लग रहा है कि अभी खा ले, लेकिन ये desi chicken है, इसको पकने में टाइम लगेगा। जैसे नॉर्मल चिकन होता है ना तो वो अभी तक के पक जाता। इसको अच्छे से मिला देते हैं क्योंकि नॉनवेज में क्या है, मसाला जितना अच्छे से फ्राई होगा ना उतना टेस्ट होगा। तो अभी जो पानी नहीं है इस कंडीशन में क्या हम पानी डाल देते हैं। आप अपनी ग्रेवी के अनुसार आपको पतला चाहिए तो और पानी मिला लीजिए, और अगर जो है थिक ग्रेवी चाहिए तो कम पानी मिलाइए। तो मुझे थिक ग्रेवी चाहिए था इसीलिए मैंने बस चिकन के जितना है उतना ही पानी डाला है। अब ये जो है आप या तो टाइम है तो आप सिम सिम में जो है पंद्रह बीस मिनट रख के आप पका सकते हो, नहीं तो अपन कुकर में बना रहे हैं तो कुकर में पाँच सीटी लग जाने से वो अच्छे से पक हो, पक जाती है। तो मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया है और उसको पाँच सीटी होने तक के लिए छोड़ देते हैं। देखिए ये पाँचवीं सीटी हमारी बज गई है। अब जो है हम गैस बंद कर देते हैं। अब कुकर को ठंडा होने का इंतज़ार करते हैं, देखते हैं कि कैसा बना है। अब कुकर ठंडा हो गया है, लगता है थोड़ा सा गैस उसको निकाल देते हैं और ढक्कन निकालने के बाद देखते हैं कि चिकन कैसा पका है। अरे वाह, देखिए देखते सहित कितना मज़ा आ रहा है ना, एकदम मस्त है। और देखिए थोड़ा सा तेल भी डाले थे लेकिन मसाला अच्छा से कुक हुआ तो इसीलिए तेल जो है छोड़ दिया है वो, तो इसीलिए ज़रूरत नहीं कि बहुत ज़्यादा तेल डालने की। तो अब क्या है कि देखते हैं कि अच्छे से पका है कि नहीं। देखिए ऐसे छूते सहित एकदम टूट जा रहा है, इतना सॉफ्ट पक गया है। तो जो है आप कुकर में बना सकते हैं, नहीं तो ऐसे नॉर्मल सिम में रख के भी आप पका सकते हैं। अब इसको अच्छे से बॉल में निकाल देते हैं और आप देखिए गरम गरम चावल के साथ सर्व कीजिए रोटी के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।